कोरुना काल चल रहा है और एक इंग्जेक्शन है जिसकी डिमांड अब सबसे ज़्यादा देखी जा रही है रेम डेश शीवन नमक इंग्जेक्शन है कोरुना पोजिटिब मरीजों के शुरुआती लक्षन से रिपटने के लिए यह कारकार साबित हो रहा है और बजय केबल यही है कि हर जगय इसकी मांग देखी जा रही है सरकारी इस्पतालों के साथ साथ अनकही उपलब्द नहीं हो पा रहा है वहीं सप्लाई करने वाले निजी इस्पतालों तक यह पहुँचाते हैं लेकिन अभी स्टॉक नहीं है दवा दुकानों में भी इंग्यक्शन उपलब्द नहीं हो रहा है राजेश फार्मा नामक एक स्टॉकेट्स हैं जहां लोगों की भीड तो देखी गई लेकिन यहां इंग्यक्शन उपलब्द लोगों को नहीं हो पाया राजेश फार्मा का कहना है कि जल्द ही यह injection of blood हो सके और लोगों को दिये चाहे क्योंकि इसकी मांग सबसे ज़्यादा देखी जा रही है बहीं अगर बात करें तो अगर यह मांग के अनुरूप पूरा नहीं होता है तो 5-10,000 रुपए में इसे बीचा जा रहा है सर मैं खुझबे बिजनेस ओफिसर जायडस में हूँ, मेडिकल रिप्रेजेंटिव एंड हमारे कुछ साथी जो वर्किंग से और हम लोग एमर हैं तो काम के साथ काम करते हुए उसमें एक पेसेंट एक साथी भी पॉजिटिव आ हुए है और हमारे रिलेटिव भी जनके फैंबली मेंबर्स पॉजिटिव हैं तीन दिन से लगातार परिशान हो रहे हैं कि रेमडी से बर मिल जाए परंतु मिल नहीं पा रहा है मेडिकल हॉस्पेटल में भी जामदर में भी भंडारी में भी और मिल भी रहा है तो काफी ज्यादा चार्जिस लग रहे हैं जैसे सब्सक्राइब हो जाएगा तो यह दे पाएंगे पर है यह नहीं तो कब से स्टॉक नहीं है कल सिर्फ दुफैर में दो से चार बज़े तक रह पाए था तो पांच बज़े से कल सभी के सब्सक्राइब हो रहा है अभी यह बोल रहा है कि साम तक साइब है वो भी कंफर्मेशन नहीं है तो फेर तक साम तक जैसे आता है वो प्लब्द कराएं